Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ एक Good News शेयर करने वाली हूँ। मैं आपको काफ़ी टाइम से बता रही थी कि मैं बीमार चल रही हूँ और मैं आपको बताऊँगी कि क्या प्रॉब्लम हुई है, कैसे क्या हुआ है। तो मैं सोच रही थी कि मैं अहमदाबाद जाने के बाद आप लोगों को बताऊँ, बट सम रीज़न मैं नहीं जा पा रही हूँ, तो मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड्स, मैं प्रेग्नेंट हूँ और दिल्ली आने के बाद ही मुझे पता चला कि मैंने कंसीव किया है। तो इसलिए जो है वो सबसे पहले जो है वो मैंने प्रेगा न्यूज़ से जो है अपना जो भी Pregnancy होती है वो टेस्ट किया। तो आप देख सकते हो ये जो प्रेगा न्यूज़ का जो रिज़ल्ट था वो मुझे बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर विजिबल नहीं था। तो आप देख सकते हो ये मेरा प्रेगा न्यूज़ के टेस्ट का रिज़ल्ट है, जबकि मैंने इसे मॉर्निंग यूरिन से टेस्ट किया था। आ, सुबह उठते ही मैंने सुना था कि मॉर्निंग यूरिन से ही आपको टेस्ट करना होता है, तो मैंने उसी से किया था। बट रिज़ल्ट से जो है वो बिल, मैं बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं थी। मुझे डाउट था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और एक पल को डाउट हो रहा था कि शायद मैं नहीं भी हूँ। उस टाइम तक मुझे कोई आइडिया नहीं था। तो फिर मैं डॉक्टर के पास गई सेम डे और फिर मैंने इवनिंग में जो है वो डॉक्टर से टेस्ट करवाया अपना। तो आप ये देख सकते हो ये डॉक्टर का जो है वो रिपोर्ट है और ये शाम को किया हुआ टेस्ट है, यानी कि शाम के यूरिन से किया हुआ टेस्ट है। और रिज़ल्ट जो है वो कितना ज़्यादा विजिबल है, कितना ज़्यादा क्लियर है। तो मैं ऐसा नहीं कहती कि प्रेगा न्यूज़ जो है वो गलत न्यूज़ देता है, गलत आपको रिज़ल्ट देता है, बट मुझे जो है वो क्लियर रिज़ल्ट नहीं मिला, सेटिस्फाइड होने लायक रिज़ल्ट नहीं मिला। तो मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया और डॉक्टर से टेस्ट कराया और उसके बाद ही मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि मेरे जो पीरियड्स थे वो इनरेगुलर चल रहे थे, तो इस वजह से भी मुझे काफ़ी प्रॉब्लम आई। इनरेगुलर का मतलब है कि कुछ डेज़ आगे पीछे हो जाते थे, ऐसा नहीं है कि महीने दो महीने आते ही नहीं थे, बट हाँ थोड़ा इनरेगुलर चल रहा था मेरा पीरियड्स। उसके वजह से भी मैं थोड़ा कंफ्यूज थी कि एक्चुअली में आ, क्या प्रॉब्लम हो रही है। और सबसे पहले मैं आप लोग से आ, आप लोगों का ये मिथ जो है वो क्लियर कर देना चाहूँगी कि जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हैं आपको उल्टी आने लगती है, आपको चक्कर आने लगते हैं, आपको स्मेल आने लगती है। आ, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। फर्स्ट फाइव टू सिक्स वीक तक जो है वो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप प्रेग्नेंट हो। आ, मुझे जो है वो थोड़ा पीरियड्स का प्रॉब्लम था, इसलिए मैं रेगुलर जो है अपना चेक कर रही थी Pregnancy, इसलिए मुझे स्टार्टिंग के थर्ड फोर्थ वीक में ही पता चल गया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। नहीं तो आपको जो है वो काफ़ी समय तक पता नहीं चलता है कि आप प्रेग्नेंट हो, क्योंकि इस टाइप की टेंडेंसी जो है आपको स्टार्टिंग के फ़ेज़ में बिल्कुल भी फील नहीं होती है। तो आ, हमने बचपन से सुना था, या मुझे भी पहले सीरियसली यही पता था कि जैसे आप प्रेग्नेंट हो गए आपको उल्टी आएगी, आपको चक्कर आते हैं, आपके पैर भारी हो जाते हैं, आपको स्मेल आती है खाने में से। तो मैं डॉक्टर को भी यही बोलती थी कि डॉक्टर मुझे ऐसी कुछ भी फीलिंग नहीं आती है और मैं प्रेग्नेंट हूँ तो कैसे है। तो उन्होंने बोला कि आप स्टार्टिंग के ही फ़ेज़ में हो, इसलिए शायद आपको अभी ये सब फील नहीं हो रहा है। फाइव टू सिक्स वीक जैसे ही आपके क्रॉस होंगे उसके बाद आपको फील होगा। तो पहले के टाइम में क्या होता था कि आपको पता ही चलता था काफ़ी लेट से, बहुत बाद में आपको पता चलता था। तो जब तक आप आ, मतलब डॉक्टर के पास जाते थे, अपना चेकअप कराते थे, तब तक जो है आपके five to six week cross हो जाते थे और फिर आपको जो है ये सारी फीलिंग स्टार्ट होने लगती थी। तो आपको ऐसा लगता था कि स्टार्टिंग में ही जो है वो आपको उल्टी आ रही है या आपका चक्कर आ रहा है। आ, तो अभी जो है मेरा सेवन टू एट वीक हो चुका है। तो जैसे ही मैं डॉक्टर के पास गई, उन्होंने किट से जो है मेरा टेस्ट किया। उसके बाद आ, मेरे पीरियड्स इनरेगुलर थे तो उन्होंने मुझे अल्ट्रासाउंड लिखा और अल्ट्रासाउंड मैंने कराया। तो आप देख सकते हो ये जो है वो मेरी रिपोर्ट है और मैं आपको अल्ट्रासाउंड का जो है वो अपना रिपोर्ट एक बार दिखा देती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगी। ये आप देख सकते हो, ये जो है वो मेरा अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट है और ये फोर्थ वीक का रिपोर्ट है मेरे, आ, मतलब Pregnancy का जो फोर्थ वीक चल रहा था मेरा उस टाइम का रिपोर्ट है। और इस रिपोर्ट में जो है वो कुछ भी विजिबल नहीं था, डॉक्टर को कुछ भी समझ में नहीं आया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ या नहीं। तब उसके बाद उन्होंने मुझे एक ब्लड टेस्ट बोला करवाने के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो है वो मेरे फिफ्थ फोर्थ फिफ्थ वीक का जो है वो रिज़ल्ट है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक छोटा सा क्लॉट जैसा दिख रहा है, बहुत माइनर सा है। तो डॉक्टर भी जो है इसको हंड्रेड परसेंट Pregnancy नहीं मानते हैं, तो उन्होंने मुझे ब्लड टेस्ट कराने को बोला था। तब जाके मेरा ब्लड टेस्ट हुआ था, तब ये हंड्रेड परसेंट श्योर हो गया था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। बट बेबी का जो implantation है वो उस टाइम पे स्टार्ट नहीं हुआ था और कुछ भी उन्हें क्लियर नहीं विजिबल हो रहा था। तो उन्होंने बोला कि हम कुछ वीक बाद एक और अल्ट्रासाउंड करवाएंगे, उसके बाद विजिबल हो पाएगा कि आप प्रेग्नेंट, मतलब बेबी का implantation जो है वो स्टार्ट हुआ है या नहीं। तो ये जो मेरा रिज़ल्ट है वो फोर्थ फिफ्थ वीक का है और आप ये देख सकते हो बहुत माइनर सा एक क्लॉट आपको दिख रहा होगा। आप यूँ सोच सकते हो कि एक मटर के दाने जितना, छोटे दाने जितना ही वो क्लॉट होता है। और आपने वीडियोस वगैरह में देखा होगा या फ़ोटोज़ वगैरह में देखा होगा तो उसको बहुत जूम करके जो है वो दिखाते हैं और वो बड़ा दिखता है, बट यहाँ पर जो है वो जूम करके नहीं दिखाया हुआ है, इसलिए ये बहुत छोटा सा दिख रहा है और एक्चुअल में जो है वो बहुत छोटा सा होता है। सिक्स्थ वीक में जाके जो है मेरा implantation स्टार्ट हुआ था, तो मुझे थोड़ी सी जो है वो स्पॉटिंग भी हो गई थी bleeding की, तो आ, हम थोड़ा सा डर गए थे। तो फिर हम नेक्स्ट डे जो है वो डॉक्टर के पास गए, तो उनको बताया कि थोड़ी सी स्पॉटिंग हो गई है। तो उन्होंने फिर मेरा अल्ट्रासाउंड करवाया और बताया कि ये implantation का bleeding था, कोई घबराने वाली बात नहीं है और बेबी जो है वो अच्छा है, अभी ठीक है, हेल्दी है। तो आप आ, को मैं सेकंड वाला जो है वो अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट यहाँ पर दिखा देती हूँ।
इस वाले में जो है वो आपको बहुत क्लियर विजिबल होगा, बट अभी भी जो है वो एक क्लॉट ही दिख रहा है, शेप पूरा नहीं बना है। बेबी की दिल की धड़कन जो है वो अभी नहीं बनी है, क्योंकि अभी जो है वो मेरा सातवां आठवां हफ्ता ही चल रहा है। और छठे हफ्ते के बाद जो है ये आ, मुझे वॉमिटिंग की प्रॉब्लम और खाने से स्मेल आना और चक्कर आना, कमर में पेन होना, बैक पेन मुझे बहुत ज़्यादा होता है, मैं बैठ नहीं सकती। अभी भी मैं बैठी हूँ तो मुझे बहुत दर्द हो रहा है कमर में, तो मैं कंटिन्यू पाँच दस मिनट से ज़्यादा नहीं बैठ पाती हूँ, बहुत पेन होता है कमर में। और अगर मैं सीधा लेट जाऊँ तो फिर कमर की नस भी मेरी अटक जाती है, पता नहीं क्यों बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो इस वजह से जो है काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अभी मेरा थर्ड अल्ट्रासाउंड जो है वो 20 तारीख को उन्होंने मुझे बोला है कि वो करेंगे नेक्स्ट मंथ 20 तारीख को। और उससे पहले उन्होंने मुझे जब आ, मेरी थोड़ी सी ब्लीडिंग हो गई थी और सेकंड अल्ट्रासाउंड उन्होंने मेरा किया था, तो उन्होंने मुझे साफ़ मना कर दिया था कि आपको अभी तीन महीने तक जो है वो ट्रैवल नहीं करना है, रेस्ट करना है, बिल्कुल भी जीना वगैरह नहीं चढ़ना है। तो अगर आप स्टार्टिंग के थ्री मंथ में हो तो आप ये सब चीज़ें ध्यान रखिए। कोई भी लेडी हो तो उनको ध्यान रखना चाहिए कि आप ऊंची नीची जगह पे ना चले या आप जीना ना चढ़ें, कोई भारी सामान ना उठाएं, तो इन सब चीज़ों से जो है वो प्रॉब्लम हो सकती है। मेरे पीरियड्स इनरेगुलर थे, इसलिए मुझे डॉक्टर ने एक दवाई प्रिस्क्राइब किया और वो दवाई मुझे तीन महीने तक लेना है। काफ़ी टाइम से मैं ले रही हूँ और वो अराउंड आपको तीन महीने में तीन हज़ार तक का ख़र्चा आता है उस एक मेडिसिन का जो आपको लेना होता है। बट ये मेडिसिन उन्हीं लोगों को चलता है जिनके पीरियड्स इनरेगुलर होते हैं, और ये दवाई ये इसलिए चलाते हैं कि अगर आपके पीरियड्स इन मतलब इनरेगुलर हैं तो आपका मिसकैरेज ना हो जाए, तो इसलिए जो है ये ये मेडिसिन चलती है। और डॉक्टर जो है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़ें, सारी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर देंगे और आपको उनके हिसाब से ही दवाइयाँ लेनी है। फ्रेंड्स, Pregnancy के टाइम पे जो सबसे इंपॉर्टेंट दवाई होती है वो है फॉलिक एसिड। आप डॉक्टर के पास जाओगे तो वो आपको प्रिस्क्राइब कर ही देंगे। अगर आप बेबी जो है वो प्लान कर रहे हो कि आपको बेबी करना है, तो आप स्टार्टिंग में भी जो है वो स्टार्टिंग के एक दो मंथ पहले से भी जो है वो फॉलिक एसिड खा सकते हो। एक टैबलेट आती है फॉलिक एसिड की, वो काफ़ी अच्छा होता है, वो सेल्स को डिवीज़न करने का काम करता है, तो इससे जो है बच्चे का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है, उसके बोन्स वगैरह बहुत अच्छे से बन पाते हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत पहले से प्लान नहीं किया था, तो जब मेरा क्लियर हो गया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मेरा फोर्थ वीक में ही क्लियर हो गया था, थर्ड फोर्थ वीक में ही मेरा क्लियर हो गया था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, तो मैंने उसी टाइम से जो है वो फॉलिक एसिड लेना स्टार्ट कर दिया। कुछ मेडिसिन्स जो है वो बी सिक्स, बी ट्वेल्व ये सब भी लेने होते हैं आपको, तो वो सारे मेडिसिन्स जो है वो डॉक्टर वगैरह आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे आपके हिसाब से, बट यही मेन कुछ टैबलेट्स होते हैं जो आपको लेने होते हैं।
और आप फ्रूट्स का ध्यान रखिए, आप फ्रूट्स ज़्यादा से ज़्यादा खाइए, आपको जो भी पसंद आ रहा है फल, कुछ खट्टे फल वगैरह मत खाइए स्टार्टिंग के तीन महीने में, और गर्म चीज़ें मत खाइए क्योंकि मुझे डॉक्टर ने मना किया कि स्टार्टिंग के आपको तीन महीने या फिर किसी को भी स्टार्टिंग के तीन महीने बहुत गर्म चीज़ें यानी कि जिस भी फल का या सब्ज़ी का या जिन भी चीज़ों का जो तासीर बहुत गर्म होता है वो आप मत लीजिए। स्टार्टिंग के तीन महीने थोड़ा ज़्यादा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बट उसके बाद आप ले सकते हो। अभी मुझे स्टार्टिंग में तीन महीने एग वगैरह मना किया है खाने के लिए, आप अंडा वगैरह नहीं ले सकते हो स्टार्टिंग के तीन महीने में, उसके बाद आप खा सकते हो, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी स्टार्टिंग में मैं अंडा वगैरह कुछ नहीं ले रही हूँ और मुझे खाने में जो है वो अभी कुछ भी नहीं अच्छा लग रहा है। वॉमिटिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है मुझे, एसिडिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है बिकॉज़ बहुत हैवी दवाइयाँ चलती हैं तो ज़्यादा दवाइयाँ ले रही हूँ मैं, तो उसके वजह से मुझे बहुत एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है। खाना भी मैं नहीं ठीक से खा पाती हूँ। तो मैं अभी जस्ट जो है वो थोड़ी देर पहले डॉक्टर के पास से आई हूँ, कुछ मेडिसिन्स मुझे चाहिए थी एसिडिटी की और उल्टी की, मतलब टेंडेंसी बहुत होती है और दो दिनों से बहुत वॉमिटिंग हो रही है मुझे, खाना खाते के साथ ही हो जाती है, तो उसके लिए मैं दवाइयाँ ले आज लेकर आई हूँ डॉक्टर से। तो ये सारी चीज़ें जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी, बताना चाहती थी मेरा एक्सपीरियंस, और आगे भी मैं आप लोगों के साथ जो भी होगा वो मैं शेयर करती रहूँगी कि मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है। बैक पेन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है मुझे। आ, और सेकंड चीज़ ये कि अगर जैसे ही आप pregnancy test करते हो और आपको रिज़ल्ट जो है वो विजिबल नहीं है, तो अगर आप अपना हार्ट बीट भी चेक करवा लोगे ना, पल्स भी चेक करा लोगे, तो भी आपको क्लियर हो जाएगा। आपको याद होगा मेरे दो तीन पिछले वीडियोस में आपने देखा होगा कि मेरी हार्ट बीट हमेशा बढ़ी हुई रहती थी। आ, मैंने बीपी मीटर का किया था, मैंने पल्स मीटर का टेस्ट किया था आ, अपने चैनल पे, तो उन सब चीज़ों पे जो है वो मेरा बीपी ठीक था, बट मेरा हार्ट बीट बढ़ा रहता था। तो जैसे ही आप कंसीव करते हो, जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हो, तो वैसे तो आपका 72 से 80 के बीच में हार्ट बीट हमेशा रहता है, और जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हो तो आपका जो है हंड्रेड से ऊपर चला जाता है। अभी मैं जस्ट अपना टेस्ट करवा कर आई हूँ तो मेरा जो हार्ट बीट था वो 116 था, और अभी भी जो है वो मैंने पल्स मीटर यहाँ पे लगा के रखा हुआ है, तो मैं आपको बता देती हूँ। और अगर आप देख तो आप देखिए 117 बता रहा है यहाँ पे मेरा हार्ट बीट, तो मेरा हार्ट बीट हमेशा ही बढ़ा रहता है। और आपको मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा कि बोलने में जो है वो मैं बहुत हाँफने लगती हूँ अगर मैं कंटिन्यू बोलने की कोशिश करूँ। पहले ये सब चीज़ें नहीं होती थी और नहीं होती है किसी को भी। जब आप प्रेग्नेंट होते हो उसी टाइम पे जो है ये सारी चीज़ें आपको फेस करनी पड़ती हैं कि अगर आप बोलना मतलब बहुत तेज़ी तेज़ी से बोलोगे, फास्ट फास्ट बोलोगे, ज़्यादा बोलोगे तो आप हाँफने लगते हो।
तो आप देख सकते हो मैं बोल रही हूँ ना कंटिन्यू तो 120 तक मेरा हार्ट बीट यहाँ पे चला गया है। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो आई होप आप समझ गए होंगे, काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दी हैं। तो अगर आपकी लाइफ में भी ऐसा फेस चल रहा है और आप सही चीज़ें जानना चाहते हो तो चैनल के साथ बने रहिएगा और अगर आप और भी चीज़ें जानना चाहते हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं ज़रूर आप लोगों का रिप्लाई करूँगी मैसेज पे और अगर नहीं कुछ लेंदी चीज़ होगी तो मैं वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दूँगी। तो वीडियो जो है वो थोड़ा डिले हो जाता है अभी बिकॉज़ प्रॉब्लम आप समझ सकते हो। जैसे ये थ्री मंथ मेरे कंप्लीट हो जाएंगे तो फिर से रेगुलर हो जाएगा वीडियो। तो thank you for watching video tester, bye.